सहस्त्र वर्ष पूर्व ही इस द्वारा। श्री कृष्ण।
Karthikeya 2 movie review. एक सवाल कि श्री कृष्ण कौन थे और इनका नाम हमारे जीवन में कैसे लिखा गया, जिसका जवाब ढूँढने के लिए निकल पड़ा है एक लड़का जो पता लगाना चाहता है कि श्री कृष्ण ने हमारी धरती पर सांस ली थी, कौन थे, कहाँ चले गए और कहाँ रहते हैं। फिल्म का कॉन्सेप्ट थोड़ा अजीब है, लेकिन फिल्म की कहानी कंटेंट से भरी हुई है। निराशा नहीं, दिल को छू ले ऐसा एंटरटेनमेंट मिलेगा। कृष्ण भगवान कौन थे, उनसे रूबरू होने का मौका मिलेगा। फिल्म की कहानी शुरू होती है एक लड़के से जो हर हाल में पता लगाना चाहता है कि श्री कृष्ण भगवान कौन थे। ये सब कुछ जानने के लिए वो चला जाता है द्वारका, लेकिन ये सफर एडवेंचर से भरपूर है और इस सफर के दौरान उसके पीछे चलती है एक परछाई, जिसके हाथ में एक चक्र है जो किसी की भी जान ले सकता है और जिसका कनेक्शन है सीधा श्री कृष्ण भगवान से। कार्तिकेय जो पता लगाना चाहता है इतिहास के बारे में कि श्री कृष्ण भगवान ने भी क्या धरती पर सांस लेती या फिर सिर्फ ये एक अफवाह है। ये सफर इतना भी आसान नहीं जितना आप लोग समझ रहे हो। कार्तिकेय की ये हरकत क्या रंग लाएगी, क्या इसकी ये हरकत इसे श्री कृष्ण से मिला पाएगी या फिर इसकी ये हरकत किसी शैतान को जिंदा कर देगी। तेलुगु इंडस्ट्री काफी हटकर मूवी बनाई है, वो जो बोलते हैं ना एक्सपेरिमेंटल सिनेमा, वही आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। पंद्रह करोड़ के बजट से बनी इस फिल्म में आप लोगों को एडवेंचर भी मिलेगा, मनोरंजन भी मिलेगा और श्री कृष्ण भगवान के दर्शन भी होंगे। और इस फिल्म में एक सीन भी है जहाँ पर अनुपम खेर हमें बताते हैं कि श्री कृष्ण भगवान कौन थे, कहाँ से आए थे और इनका हमारे जीवन के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा। जब बातें आप लोग सुनोगे अनुपम खेर के मुंह से तो आप लोगों को गूजबम्प आना तो पक्का है। मैं एक बात बोलना चाहूंगा कि फिल्म काफी ज्यादा जबरदस्त है, काफी मस्त फिल्म है। और आप लोगों को बता दूं कि फिल्म को हिंदी में डब करके भी आप लोगों के सामने पेश किया गया है, लेकिन फिल्म के सोच काफी ज्यादा कम है। बाकी पब्लिक is the king, अगर आप लोग चाहोगे तो शो भी बढ़ेंगे और फिल्म को अपनी असली पहचान भी मिलेगी। बाकी मैं इस फिल्म को पांच में से पांच स्टार देना चाहूंगा। अगर आप लोगों ने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो आप लोग इसका ट्रेलर जाकर देख लो, क्या पता आप लोगों का फिल्म देखने का मूड बन जाए। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।